नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Jharkhand Jobs Channel में। आज के इस Video में हम झारखंड उत्पाद सिपाही का जो फॉर्म निकला हुआ था और उसमें जो आवेदन रद्द किए गए हैं तो क्यों किए गए हैं, इन सभी बातों पर आज डिस्कस करेंगे। तो धन्यवाद दोस्तों, अगर आप Channel पर Subscribe कर चुके हैं और अगर अभी तक आपने Channel को Subscribe नहीं किया तो कर लीजिए, ताकि जो Video आएगी उसकी Notification आप सभी को सबसे पहले मिलेगी। और दोस्तों आपको बता दें कि झारखंड उत्पाद सिपाही या स्पेशल ब्रांच कांस्टेबल के लिए जो फॉर्म निकला गया है तो निकाला गया है तो उससे रिगार्डिंग क्वेश्चन आ रहे हैं इस Channel पर, तो Channel को ज़रूर Subscribe कीजिए। और चलिए देखते हैं क्या नोटिस है जो जेएसएससी की तरफ से आया हुआ है। दोस्तों जो जेएसएससी की तरफ से नोटिस आया है, यानी कि झारखंड कर्मचारी चयन आयोग की तरफ से, वहाँ पे बताया जा रहा है कि आपको इसमें जो बहुत सारे बच्चों का Registration cancelled हो चुका है, यानी कि कैंसिल कर दिया गया है क्योंकि पूरी प्रक्रिया उनका पूरा नहीं किया गया था। तो चलिए पढ़ के थोड़ा सा सुनाते हैं, साथ में आपको बताएंगे कि क्या करना होगा आगे अगर आपका भी Registration cancelled है। दोस्तों यहाँ पे जो लिखा हुआ है, झारखंड कर्मचारी चयन आयोग के विज्ञापन संख्या चार दो हज़ार अठारह नियमित रिक्त द्वारा झारखंड उत्पाद सिपाही प्रतियोगिता परीक्षा दो हज़ार अठारह के लिए अर्थात प्राप्त आवेदकों से ऑनलाइन आवेदन पत्र दिनांक छब्बीस बारह दो हज़ार अठारह से दिनांक नौ दो दो हज़ार उन्नीस की मध्यरात्रि तक किए गए थे। तो यहाँ पे स्पष्ट रूप से बताया जा रहा है नीचे की फ़ोटो और हस्ताक्षर अपलोड नहीं होने के कारण जो है आवेदकों का आवेदन रद्द किया गया है। और साथ में दूसरा जो पॉइंट है दोस्तों, वहाँ पे बताया जा रहा है कि उक्त सूचना एवं सुविधा के बावजूद इक्कीस हज़ार चार सौ सतासी आवेदकों द्वारा आवेदन के प्रारंभिक चरण को पूरा नहीं किया गया था, यानी कि फ़ोटो और सिग्नेचर को ही अपलोड नहीं किया गया था। और साथ ही साथ आपको जो आगे बताया जा रहा है, दो हज़ार सात सौ तिरालीस आवेदकों द्वारा परीक्षा शुल्क भुगतान करने के बाद अपना फ़ोटो एवं हस्ताक्षर अपलोड नहीं किया गया, यानी कि जो दो हज़ार सात सौ तिरालीस बच्चे हैं उनका परीक्षा शुल्क जो दे दिया गया है, लेकिन फ़ोटो और हस्ताक्षर अभी तक अपलोड नहीं किए थे। तो आगे जो तीसरा नंबर पॉइंट है दोस्तों, उक्त सभी आवेदकों का आवेदन पत्र रद्द कर दिया गया है जिनकी Registration संख्या अनियमित है। तो यहाँ पे जो आपका अगर Registration संख्या है तो आप ज़रूर कमेंट कीजिए, हम आपकी जितनी से ज़्यादा हो सके मदद करेंगे। तो दोस्तों अगर आप इस पीडीएफ को पाना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में हम लिंक दे दिए हैं, तो वहाँ पे जाके भी पीडीएफ को देख सकते हैं। अगर आप इसी तरह की Video देखना चाहते हैं झारखंड रिलेटेड तो आप Channel को ज़रूर Subscribe कीजिए। साथ में अगर झारखंड उत्पाद सिपाही या स्पेशल ब्रांच कांस्टेबल का फॉर्म भरे हैं तो Channel को ज़रूर Subscribe कीजिए, ताकि जो Video आएगी उसकी Notification आप सभी के लिए सबसे पहले मिलेगी।